नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू धर्म में शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को पौष पूर्णिमा मनाई जाती है। पौष पूर्णिमा के दिन दान स्नान का काफी महत्व होता है। पूर्णिमा तिथि चंद्रमा की प्रिय होती है। इस दिन चंद्रमा अपने पूरे आकार में होता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2022 में पौष पूर्णिमा का व्रत कब है, 17 या 18 जनवरी को पूर्णिमा की तिथि क्या रहेगी, चंद्रोदय का समय क्या रहेगा और क्या है व्रत की विधि। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी पूर्णिमा एवं अमावस्या तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। पौष पूर्णिमा के दिन पवित्र नदी में स्नान का बहुत अधिक महत्व होता है। यदि आप स्नान के लिए नदी पर नहीं जा सकते तो इस दिन प्रातःकाल जल्दी उठकर घर पर ही पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान कर सकते हैं। स्नान करने के पश्चात स्वच्छ वस्त्र धारण करें, उसके बाद व्रत का संकल्प ले। व्रत का संकल्प लेने के बाद भगवान विष्णु की विधि विधान से पूजा करें। विष्णु जी को नैवेद्य अर्पित करें और उनकी आरती करें। इस दिन सूर्य पूजा का भी विशेष महत्व होता है, इसलिए सूर्य मंत्र का उच्चारण करते हुए भगवान सूर्य नारायण को अर्घ अवश्य दें। पूरे दिन भगवान का स्मरण करते हुए व्यतीत करें। रात में चंद्रमा निकलने के बाद चंद्रदेव की विधि पूर्वक धूप दीप आदि से पूजन करें, चंद्रमा को अर्घ दे और व्रत का पारण करें। पौष पूर्णिमा का व्रत साल 2022 में 17 जनवरी 2022 दिन सोमवार को है। पौष शुक्ल पूर्णिमा तिथि का प्रारंभ होगा 17 जनवरी की सुबह तीन बजकर अट्ठारह मिनट पर और समाप्ति होगी 18 जनवरी की सुबह पांच बजकर सत्रह मिनट पर। चंद्रोदय का समय रहेगा 17 जनवरी 2022 दिन सोमवार को शाम के पांच बजकर दस मिनट पर। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।